नमस्कार, मैं Bobby Jha, M N S news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खास खबर। गुवाहाटी के जू रोड पर ग्रेनेड से हमले में छह घायल, तीन को हिरासत में लिया। गुवाहाटी के व्यस्त जू रोड इलाके में एक शॉपिंग मॉल के बाहर ग्रेनेड से हमला हुआ है। इस हमले में छह लोगों के घायल होने की सूचना है। घटना की सूचना पाकर मौके पर पुलिस और सुरक्षा बल पहुंच गए हैं और जांच की जा रही है। इस हमले में उल्फा का हाथ होने का संदेह जताया जा रहा है। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने घटना की निंदा की है। बताया जा रहा है कि उग्रवादियों ने सुरक्षा बल की पेट्रोलिंग टीम को निशाना बनाया था। अब तक पुलिस ने तिनसुकिया से इस मामले में हिरासत में ले लिया जा चुका है। बताया जा रहा है कि इनमें से एक पुलिस अधिकारी भास्कर कलिता की हत्या में भी शामिल था। असम के डी जी पी कुलधर सैकिया ने बताया कि हमले की जांच शुरू कर दी गई है। अब तक मिली जानकारी के अनुसार हमलावरों ने सुरक्षा कर्मियों को निशाना बनाया था। जानकारी के अनुसार गुवाहाटी के जू रोड के एक शॉपिंग मॉल में जब लोग घूम रहे थे, उसी दौरान वहां पर कुछ लोग पहुंचे और उन्होंने मॉल के बाहर ग्रेनेड से हमला कर दिया। इस हमले में छह लोग घायल हो गए। घायलों में दो पुलिसकर्मी भी बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि ग्रेनेड से हुए विस्फोट के कारण कई लोग सड़क पर ही गिर पड़े। खून से लथपथ लोगों को स्थानीय लोगों ने तुरंत उपचार के लिए निकट के अस्पताल में भर्ती कराया। बताया जाता है कि हमलावर ग्रेनेड फेंकने के बाद वहां से फरार हो गए। हमले की सूचना के बाद स्थानीय पुलिस और सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेर लिया है। असम गुवाहाटी में मॉल के बाहर ग्रेनेड ब्लास्ट में छह घायल। असम के गुवाहाटी चिड़ियाघर रोड पर एक मॉल के बाहर बुधवार शाम को हुए ग्रेनेड ब्लास्ट में छह लोग घायल हो गए। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर घटनास्थल पर पहुंची और घेराबंदी कर ली। इसके बाद ही घायल व्यक्तियों को गुवाहाटी के मेडिकल कॉलेज अस्पताल रेफर कर दिया। पुलिस आयुक्त दीपक कुमार ने बताया कि रात आठ बजे ग्रेनेड ब्लास्ट हुआ, जिसमें छह लोग घायल हैं। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराने के बाद मामले की जांच शुरू कर दी गई है। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।